हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूं आप लोग बढ़िया ही होंगे और आप लोग की एग्जाम की प्रिपरेशन और बढ़िया तरीके से चली रही होंगी। तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Class 12th History के यानी कि इतिहास के most VVI objective question answer को, जो कि आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न रहने वाला है। तो आप लोग वीडियो को अच्छे से ध्यानपूर्वक और लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इसी में से कई सारे क्वेश्चन आप लोगों को बोर्ड एग्जाम में भी देखने को मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। और पहला क्वेश्चन है हमारा कि सिंधु सभ्यता को किस श्रेणी के अंतर्गत रखा गया है। तो सिंधु सभ्यता जो है इसको अर्ध ऐतिहासिक काल के अंतर्गत रखा गया है, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था। तो सिंधु घाटी के निवासी यानी कि सिंधु घाटी के जो लोग थे उनको लोहा का ज्ञान नहीं था। अगला क्वेश्चन है हमारा कि कालीबंगा स्थित है। तो कालीबंगा है क्या? तो कालीबंगा जो है सिंधु सभ्यता का एक प्राचीन स्थल है जो कि राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित है। ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय उपमहाद्वीप की पहली सभ्यता का विकास कहाँ हुआ था? तो भारतीय उपमहाद्वीप की पहली सभ्यता का जो विकास है वो सिंधु के मैदान में हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि हड़प्पा की वस्तुओं की खुदाई किसने की थी? तो हड़प्पा की वस्तुओं की जो खुदाई है वो किया था सर जॉन मार्शल ने और मार्टिन व्हीलर ने, यानी कि ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। ए और सी दोनों ने मिलकर के हड़प्पा और सब की जो बस्ती थी उसकी खुदाई की थी सर जॉन मार्शल ने और मार्टिन व्हीलर ने, दोनों ने मिलकर के। अगला क्वेश्चन है मुद्रा राक्षस किसकी रचना है? तो पता ही होगा मुद्रा राक्षस जो है विशाखा दत्त की रचना है। ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। चैप्टर टू का ये पहला क्वेश्चन में ही बताए थे। अगला क्वेश्चन है कि वेदों की संख्या कितनी है? तो पता ही होगा आप लोगों को वेद जो होते हैं वो चार होते हैं। कौन कौन होते हैं? तो ऋग्वेद होते हैं, सामवेद होते हैं, अथर्ववेद होते हैं, यजुर्वेद होते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा कि अशोक किस वंश का शासक था? तो अशोक जो था ये मौर्य वंश का शासक था, यानी कि ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कि राजतरंगिणी के लेखक कौन है? तो कलहन जो है वो राजतरंगिणी के लेखक है। ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि पतंजलि के महाभाष्य से हमें क्या जानकारी मिलती है? तो प्राकृत मौर्य कला की हमें जानकारी मिलती है पतंजलि के महाभाष्य से, यानी कि ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है पंच चिन्ह वाले सिक्के किस चीज के बने होते थे? तो ये बने होते थे चांदी के और तांबे के, दोनों के, यानी ऑप्शन हो जाएगा इसका बी और सी दोनों। पंच चिन्ह वाले जो सिक्के होते थे वो किस चीज के बने होते थे? तो चांदी और तांबे दोनों के बने होते थे। अगला क्वेश्चन है हमारा कि महाभारत की रचना किस भाषा में हुई है? तो महाभारत की जो रचना है वो संस्कृत भाषा में हुई है। ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। और अभी तक आप लोग पीडीएफ नहीं लिए तो आप लोग भी पीडीएफ ले सकते हैं। ऑलरेडी कई सारे बच्चे जो है वो इसका पीडीएफ ले चुके हैं। पीडीएफ आप लोगों को मिलेगा क्या क्या, तो देख सकते हैं पीडीएफ में आप लोगों को हर एक सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और सब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेगा। आपका पांच सब्जेक्ट होगा और पांच सब्जेक्ट ही आपका इस दस में से ही कोई आपका पांच सब्जेक्ट हो सकता है। जैसे आपका हिंदी हो सकता है, history हो सकता है, पॉलिटिकल साइंस हो सकता है, इंग्लिश हो सकता है, geography, music, home science, psychology, sociology और इकोनॉमिक्स। इसी दस में से आपका कोई भी पांच सब्जेक्ट होगा। इस पांचों सब्जेक्ट का जो पीडीएफ है वो आप लोग ले सकते हैं सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपए में। पच्चीस रुपए इसलिए ताकि हर एक बच्चा इस पीडीएफ को ले सकेगा और अपने आने वाले बोर्ड एग्जाम में अच्छे से अच्छे नंबर ला सकेगा। इसलिए इस पीडीएफ का जो प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये रखे हैं। और इस पीडीएफ को लेना किस तरह से है तो ये देख सकते हैं नंबर है Seven nine zero three eight two zero eight nine one. इस नंबर पे आप लोग फोन पे, गूगल पे, पेटीएम कुछ भी कर सकते हैं। जैसे ही आप लोग फोन पे में या गूगल पे या पेटीएम में नंबर डालिएगा, नाम आ जाएगा गौतम कुमार। उसमें आप लोग पच्चीस रुपये से भेज करके उसका स्क्रीनशॉट लेकर के इसी नंबर के व्हाट्सएप पे आप लोग को भेज देना और आपका जो भी सब्जेक्ट हो वो आप लोग बता दीजिएगा, तो आप लोग को पीडीएफ मिल जाएगा। और डिटेल में आप लोग को बताएं कि इस पीडीएफ में मिलेगा क्या क्या, तो देख सकते हैं। जैसे आप लोग history का लेते हैं, history का तो लेंगे ही, तो history में आप लोग को छह सौ पचास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेगा। अब ये छह सौ पचास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन किस तरह से है, तो आपके history में पंद्रह चैप्टर है। जैसे पहला चैप्टर का जो भी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, दूसरा चैप्टर का जो भी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए, यानी कि chapter wise important objective question इस पीडीएफ में ऐड कर दिए। और सेम इसी तरह से सब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी किए, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जो पहला चैप्टर का इंपॉर्टेंट है उसको ऐड कर दिए, फिर दूसरा चैप्टर का जो इंपॉर्टेंट है लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न उसको ऐड कर दिए। इस यानी कि चैप्टर वाइज हर एक सब्जेक्ट में जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑब्जेक्टिव हो या सब्जेक्टिव, सबको ऐड कर दिए। अगर आप लोग इस पीडीएफ को पूरा और अच्छे तरीके से पढ़ लेते हैं तो आपके बोर्ड एग्जाम में जो निन्यानवे परसेंट क्वेश्चन आएंगे वो इसी पीडीएफ से रहेंगे। ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे जो है इस पीडीएफ को ले चुके हैं, आप लोग भी चाहें तो आप लोग इस पीडीएफ को ले सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ इस पीडीएफ का प्राइस जो है पच्चीस रुपये, पच्चीस रुपये तो आप लोग ऐसे ही खर्च कर देते हैं, इसलिए आप लोग ले सकते हैं। और पीडीएफ का जो प्राइस है वो पच्चीस रुपये इसीलिए रखे हैं ताकि हर एक बच्चा जो है किसी के पास कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं रहेगा, कोई अफोर्ड नहीं कर सकता है, सब लोग अफोर्ड कर सकते हैं। पच्चीस रुपये हर एक लोग दे सकते हैं और इस पीडीएफ को ले सकते हैं। ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे जो इस पीडीएफ को ले भी चुके हैं, आप लोग भी ले सकते हैं। अब आते हैं अपने क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन है हमारा कि महाभारत में गंगा पुत्र के नाम से कौन जाना जाता था? तो महाभारत में गंगा पुत्र के नाम से भीष्म जो थे वो जाने जाते थे, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है महर्षि वेद व्यास के द्वारा उत्पन्न संतान कौन थी? तो पांडु, धृतराष्ट्र और विदुर, ये तीनों जो थे ये महर्षि वेद व्या-, महर्षि व्यास के द्वारा उत्पन्न संतानें थे, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा, ये सभी। अगला क्वेश्चन है ऋग्वेद के पुरुष सूक्त में सर्वप्रथम किस वर्ण का उल्लेख मिलता है? किस वर्ण का उल्लेख मिलता है? तो शूद्र का उल्लेख मिलता है। ऋग्वेद के पुरुष सूक्त में सर्वप्रथम जो है शूद्र वर्ण का उल्लेख मिलता है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि त्रिपिटक साहित्य है, तो त्रिपिटक जो है किस धर्म का साहित्य है? तो त्रिपिटक जो है ये बौद्ध धर्म का साहित्य है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और कई बार आपके सब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाता है कि त्रिपिटक है क्या, इस किसे कहते हैं, तो ये आप लोग को सब्जेक्टिव क्वेश्चन में ऑलरेडी बता चुके हैं। जिस समय सब्जेक्टिव क्वेश्चन बताए थे उसी समय बता चुके हैं कि त्रिपिटक क्या होता है, किसे कहते हैं। अब अगला क्वेश्चन करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि हीनयान और महायान संप्रदाय किस धर्म से संबंधित है? तो ये जो है ये बौद्ध धर्म से संबंधित है, हीनयान और महायान संप्रदाय, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित विद्वा-, विद्वानों में से कौन सा सर्वप्रथम भारत में आया था? कौन सबसे पहले भारत में आया था? तो फायान जो था, यानी कि चार विद्वान जो दिया हुआ है इस चारों में से फायान जो था ये सबसे पहले भारत में आया था, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है महात्मा बुद्ध को महापरिनिर्वाण, यानी कि उनकी महात्मा बुद्ध की जो मृत्यु है उसी को कहा जाता है महापरिनिर्वाण। वो कहाँ पर हुई थी? तो हुई थी कुशीनगर, कसया कुशीनगर जो कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है, वहां पर महात्मा बुद्ध को महापरिनिर्वाण हुआ था, यानी कि उनकी मृत्यु हुई थी।
अब अगला क्वेश्चन है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कि महावीर का जन्म हुआ था, तो महावीर का जो जन्म है वो हुआ था कुंडलवन वैशाली में। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, कुंडलवन वैशाली में महावीर का जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। याद रखिएगा बुद्ध जो थे उनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था। अगला क्वेश्चन है कि जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? तो महावीर स्वामी जो थे जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। और जितना क्वेश्चन आप लोगों को करवा रहे हैं सभी क्वेश्चन आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए चुने हुए इंपॉर्टेंट प्रश्न, जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके बुक से बन सकते थे पंद्रह चैप्टर के, वो सब क्वेश्चन इसमें ऐड कर, जो मोस्ट VVI Objective Question है। और जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाने की थोड़ा भी संभावना है वो सब क्वेश्चन आप लोगों को पीडीएफ में ऐड कर दिया। अगर आप लोग उस पीडीएफ को लेकर के अच्छे तरीके से पढ़ सक लेते हैं तो आपके पीडीएफ में से अगर अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपके पीडीएफ में से आपसे ही आपके बोर्ड एग्जाम में नाइन्टी नाइन परसेंट जो क्वेश्चन होंगे वो पूछे जाएंगे। आप लोग पीडीएफ को सिर्फ लेना नहीं है, लेकर के अच्छे तरीके से पढ़िएगा। और सब्जेक्टिव क्वेश्चन तो इस तरह से लिखे हैं ताकि आप लोग एक बार पढ़िएगा ना तो आप लोग को समझ में आ जाएगा। जैसे कि आप लोग को सब्जेक्टिव क्वेश्चन में जो लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पढ़िएगा उसका आंसर क्या होता है, आप लोग गेस पेपर से पढ़ते होंगे, बुक से पढ़ते होंगे, तो उसमें बुक वाला भाषा दिया जाता है तो आपसे समझ में नहीं आता है। लेकिन पीडीएफ में जो आंसर लिखे हैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर वो इस तरह से लिखा हुआ है इतना सिंपल लैंग्वेज में कि आप लोग पहला बार पढ़िएगा तो आप लोग को या समझ में आ जाएगा, और दूसरा बार जैसे उसको पढ़िएगा क्वेश्चन को तो आप लोग को उसका आंसर भी याद हो जाएगा। और पांचों सब्जेक्ट का आप लोग को पीडीएफ दे रहे हैं, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों, तो आप लोग भी ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा कि इब्न बतूता किस देश का निवासी था, यानी कि इब्न बतूता जो तो वो कहाँ का रहने वाला था? तो मोरक्को का रहने वाला था। Ibn Battuta option number C हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारत की, की जिन तीन भाषाओं के ग्रंथ के अरबी भाषा में हुए अनुवादों से अलुब्रीन परिचित था तो वह कौन सी भाषा थी? अलुब्रीन किन तीन भाषाओं से परिचित था? तो संस्कृत, पाली तथा प्राकृत भाषा से अलुब्रीन जो था वो परिचित था। अगला क्वेश्चन है कि इब्न बतूता की भारत यात्रा को जिस शताब्दी से संबंधित माना जाता है वो कौन सी शताब्दी है? तो वो है चौदहवीं शताब्दी, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इब्न बतूता की जो भारत यात्रा यानी कि इब्न बतूता जो भारत में आया था वो चौदहवीं शताब्दी में आया था। अगला क्वेश्चन है हमारा किताब उल रिहाला में किसका यात्रा वृत्तांत मिलता है? तो किताब उल रिहाल में किसका यात्रा वृत्तांत मिलता है? तो इब्न बतूता का यात्रा वृत्तांत मिलता है किताब उल रिहाल में। अगला क्वेश्चन है यात्रियों का राजकुमार किसे कहा जाता है? तो यात्रियों का राजकुमार जो है वह हैंसोंग को कहा जाता है। याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यात्रियों का राजकुमार हैंसोंग को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ यानी कि शुरुआत किस संत ने किया था? किस संत ने किया था? तो रामानंद ने उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का शुरुआत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है जगन्नाथ का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो संपूर्ण विश्व का स्वामी होता है जगन्नाथ का शाब्दिक अर्थ। अगला क्वेश्चन है निजामुद्दीन औलिया किस सूफी सिलसिले से संबंधित था? तो निजामुद्दीन औलिया जो था ये सूफी चिश्ती सिलसिले से संबंधित था, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। निजामुद्दीन औलिया जो था ये चिश्ती सिलसिले से संबंधित था। अगला क्वेश्चन है हमारा कि कबीर के शिष्य थे, तो कबीर के शिष्य कौन थे? तो रामानंद थे, ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, रामानंद कबीर के शिष्य थे। अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से महिला रहस्यवादी संत कौन थी? तो रबिया थी, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि औरंगजेब का संबंध किस सूफी सिलसिले से था? तो औरंगजेब का जो संबंध था वो था नक्शबंद सिलसिले से। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, औरंगजेब का जो संबंध था वो नक्शबंद सूफी सिलसिले से था। अगला क्वेश्चन है, ढाई दिन का झोपड़ा का निर्माण किसने करवाया था, यानी किसने बनाया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने। यहाँ पर सिर्फ ऐबक लिखा हुआ है लेकिन इनका पूरा नाम है कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक ने ढाई दिन के झोपड़े का निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन है हमारा कि विजयनगर की स्थापना के समय दिल्ली का सुल्तान कौन था? जिस समय विजयनगर की स्थापना हुई थी तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में, उस समय विजयनगर की जो स्थापना हुई थी उस समय दिल्ली का सुल्तान कौन था? तो उस समय दिल्ली का जो सुल्तान था वो था Mohammad bin Tughlaq. Option number A हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि विजयनगर पर शासन करने वाला पहला राजवंश कौन था? तो संगवा वंश के जो दो, दो भाई थे हरिहर और बुक्का, उन्होंने ही विजयनगर की स्थापना की थी तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में, यानी कि संगवा वंश जो था विजयनगर पर शासन करने वाला प्रथम राजवंश था। अगला क्वेश्चन है हमारा कि मान्यता अनुसार अमर शब्द का आविर्भाव संस्कृत के जिस शब्द से हुआ है वो कौन सा शब्द है? तो समर का शब्द है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि फारस के शासक के द्वारा अब्दुल रजाक को कालीकाट में जिस शताब्दी में भेजा गया था वो कौन सी शताब्दी थी? वो कौन सी शताब्दी थी? तो वो शताब्दी थी पंद्रहवीं, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत की स्थापना कब हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। तो बारह सौ छह ईस्वी में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई थी। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किन शासक के दरबार में अष्टदिग्गज रहते थे? तो कृष्णदेव राय के दरबार में अष्टदिग्गज रहते थे, आठ व्यक्ति तो, और उन्हें ही अष्टदिग्गज कहा जाता था। और नवरत्न जो थे वो अकबर के दरबार में रहते थे। अगला क्वेश्चन है, निम्न से पुर्तगाली यात्री कौन था? तो एडवर्ड बारबोसा, डोमिंगोस पेस, फर्नाओ नुनीज, यानी कि ये सभी जो थे ये थे पुर्तगाली यात्री, यानी कि ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि अकबरनामा की रचना किसने की है? तो अबुल फजल ने अकबरनामा की रचना की है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि बाबर के संस्मरणों को मूलतः सही नाम एवं ठीक भाषा क्या है? तो इसमें चार ऑप्शन पढ़ना है और बताना है। तो तुजक ए बारहवीं जो कि तुर्की, तुर्की भाषा में लिखी गई थी, ये है बाबर के संस्मरणों का मूलतः सही नाम और ठीक भाषा। अगला क्वेश्चन है, रबी फसल किस ऋतु में होता है? तो पता ही हो आप लोगों को, रबी फसल जो है बसंत ऋतु में होता है, जो कि अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है और अप्रैल मई में काटा जाता है। और याद रखिएगा, जैसे पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में, रबी फसल में जैसे गेहूं क्या है, रबी फसल है या खरीफ फसल है, या फिर पूछा जाएगा जैसे धान चावल ये सब क्या है, रबी फसल या खरीफ फसल है। तो इस तरह से आपको याद रखना है, रबी फसल जो होता है ये होता है अक्टूबर नवंबर में महीने में बोया जाता है और इसको मार्च अप्रैल या फिर मई जून में काटा जाता है। और जो मई जून में बोते हैं और सितंबर अक्टूबर में काटते हैं उसको कहते हैं खरीफ फसल। अब आप लोग खुद से बता सकते हैं कि कौन सा फसल रबी है और कौन सा खरीफ। अगला क्वेश्चन है, अकबर ने टोडरमल को दीवान अशरफ कब नियुक्त किया था? कई जगह पर आप लोग इसका आंसर देखते होंगे पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में, लेकिन इसका पंद्रह सौ तिरासी नहीं होगा। अकबर ने टोडरमल को दीवान अशरफ पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में नियुक्त किया था, पंद्रह सौ तिरासी इसका नहीं होगा। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि किस ग्रंथ में बाबर से लेकर के अकबर तक के काल का इतिहास मिलता है? ऐसा कौन सा ग्रंथ है जिसमें कि बाबर से लेकर के अकबर तक के काल का इतिहास मिलता है? तो अकबरनामा में, अकबरनामा में बाबर से लेकर के अकबर तक के काल का इतिहास मिलता है। अगला क्वेश्चन है, आईनी अकबरी के अनुसार भूमि को कितने भागों में बांटा गया था? तो आईनी अकबरी के अनुसार भूमि को चार भागों में बांटा गया था। ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, जहांगीर का शासनकाल कब से कब तक का था? तो जहांगीर का जो शासनकाल था वो 1605 से 1627 तक का था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अकबर किस पर अधिकार नहीं कर सका था? तो अकबर जो था वो मेवाड़ पर अधिकार नहीं कर सका था। अगला क्वेश्चन है, अब अकबर का संरक्षक कौन था? तो बैरम खान जो था वो अकबर का संरक्षक था, यानी ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। जितना क्वेश्चन करवा रहे हैं सभी क्वेश्चन आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगला क्वेश्चन है, मुगल नाम व्युत्पन्न हुआ, यानी कि मुगल नाम कहाँ से उत्पन्न हुआ था? तो मुगल नाम जो था ये मंगोल से उत्पन्न हुआ था, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब का देहांत यानी कि मृत्यु कब हुई थी औरंगजेब की? तो औरंगजेब की मृत्यु हुई थी 1707 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बुलंद दरवाजा किस स्थान पर स्थित है? वो कौन सा स्थान है जहां पर कि बुलंद दरवाजा स्थित है? तो बुलंद दरवाजा जो है ये फतेहपुर सीकरी में स्थित है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बादशाह नामा किसने लिखा है? तो बादशाह नामा के लेखक कौन है? तो अब्दुल हमीद लाहौरी जो है ये बादशाह नामा के लेखक हैं, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दरबार में अभिवादन का तरीका निम्न में से कौन सा था? तो चार ऑप्शन दिया और इसमें से आपको बताना है कि दरबार में अभिवादन करने का तरीका कौन सा था। तो कौनी, सजदा और पायोवेश, ये सभी तरीका जो था ये दरबार में अभिवादन करने का तरीका था। ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। गुलबदन बेगम कौन थी? तो गुलबदन बेगम जो थी लेखिका थी, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मुगल प्रशासन में जिले का नाम, जिले को किस नाम से जाना जाता था? सूबा नहीं, सरकार के नाम से जाना जाता था, सूबा के नाम से नहीं जाना जाता था। मुगल प्रशासन में जिले को जो है सरकार के नाम से जाना जाता था। अगला क्वेश्चन है, संथाल विद्रोह के नेतृत्व किसने किया था? तो संथाल विद्रोह का नेतृत्व किया था सिंधु एवं कानून ने, जो कि दो भाई थे। अगला क्वेश्चन है, राजमहल की पहाड़ियों में मुख्यतः जो लोग रहते थे वो कौन से लोग थे? तो राजमहल की जो पहाड़ी में रहते थे वो पहाड़ी और संथाल लोग थे, यानी कि ऑप्शन में इसका ए हो जाएगा, पहाड़ी और संथाल लोग। अगला क्वेश्चन है, 18वीं शताब्दी में बंगाल में नीलामी में कितने प्रतिशत से अधिक बिक्री फर्जी होती थी? कितने प्रतिशत से अधिक बिक्री? तो पंचानवे प्रतिशत से अधिक बिक्री जो थी वो फर्जी होती थी 18वीं शताब्दी में बंगाल में। अगला क्वेश्चन है, भारत में आने वाला प्रथम यूरोपियन कौन था? तो भारत में आने वाला प्रथम यानी कि पहला यूरोपियन जो था वो पुर्तगाली था, यानी कि ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रेतवारी बंदोबस्त के जनक कौन थे? तो मुनरो एवरीड, मुनरो एवरीड जो थे रेतवारी बंदोबस्त के जनक थे। अगला क्वेश्चन है, किस सरकारी रिपोर्ट से भारतीय कृषक जनजातियों की स्थिति का पता चलता है? तो किसके? तो जैसे बुकानन रिपोर्ट से, पांचवी रिपोर्ट से, दक्कन दंगा आयोग रिपोर्ट से क्या पता चलता है? तो भारतीय कृषि की जनजातियों की स्थिति का हमें पता चलता है, यानी कि उक्त सभी रिपोर्टों से हमें भारतीय कृषि के जनजातियों का स्थिति का पता चलता है। अठारह सत्तावन का विद्रोह जो हुआ था वो किस डेट से शुरू हुआ था? तो 10 मई अठारह सत्तावन का विद्रोह शुरू हुआ था। 10 मई से अठारह सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था वो शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन है, अठारह सत्तावन के विद्रोह का तत्कालिक कारण क्या था? तो अठारह सत्तावन के विद्रोह के कई सारे कारण थे, लेकिन तत्कालिक कारण जो थे वो थे चर्बी वाले कारतूस, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। धुंधु पंत नाम किसका था? तो नाना साहब का नाम था धुंधु पंत, यानी कि ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। धुंधु पंत जो था वो नाना साहब का नाम था।
अगला क्वेश्चन है, शाह महल कहाँ का, शाह महल कहाँ का रहने वाला था? तो शाह महल जो था ये उत्तर प्रदेश के बड़ौत परंगन का रहने वाला था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सागर में अंग्रेज पुरुष महिलाओं एवं बच्चों को कितने दिन के लिए शरण लेकर, सागर में अंग्रेज पुरुष जो थे, महिला थे और बच्चे थे, उनको कितने दिनों तक किले में शरण लेकर रहना पड़ा था? तो 222 दिन तक, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि द ग्रेट रिवॉल्ट नामक पुस्तक किसने लिखा? याद रखिएगा द ग्रेट रिवॉल्ट नामक पुस्तक जो है उसको लेखक है अशोक मेहता। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा अशोक मेहता। दक्षिण भारत में किस स्थान पर विद्रोह हुआ था? तो दक्षिण भारत में जो है किस स्थान पर विद्रोह हुआ था? तो कोल्हापुर में भी हुआ था, सतारा में भी हुआ था और पूना में हुआ था, यानी कि इन सभी जगह पर, दक्षिण भारत के इन सभी जगह पर क्या हुआ था? तो विद्रोह हुआ था। अगला क्वेश्चन है, किस महिला ने सतारा, उज्जैन, ग्वालियर आदि में 1838 से लेकर के अठारह ईस्वी तक अंग्रेजों के विरुद्ध षड्यंत्र किया था? तो महारानी बेजाबाई सिंधिया ने, महारानी बेजाबाई सिंधिया ने 1838 से लेकर के अठारह तक सतारा, उज्जैन, ग्वालियर आदि जगहों पर अंग्रेजों के विरुद्ध क्या किया था? तो षड्यंत्र किया था महारानी महारानी बेजाबाई सिंधिया ने। अगला क्वेश्चन हमारा कि अठारह सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का बादशाह कौन था? तो अठारह सत्तावन के विद्रोह के समय भारत के बादशाह जो थे वो थे बहादुर शाह द्वितीय। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में रेलवे की शुरुआत कब की गई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एक साल पूछा ही जाता है, तो आप लोग याद रखिएगा। भारत में रेलवे की शुरुआत की गई थी, रेलवे की शुरुआत अठारह सौ तिरपन में। प्लासी में अंग्रेजों तथा बंगाल के नवाब में युद्ध हुआ था, तो ये युद्ध कब हुआ था? प्लासी में जो अंग्रेज, प्लासी में जो युद्ध हुआ था वो युद्ध हुआ था अंग्रेजों के बीच और बंगाल के नवाबों के बीच। तो ये युद्ध जो है, ये युद्ध हुआ कब था? तो ये ये युद्ध हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में। आप लोग सुने होंगे बैटल ऑफ प्लासी, जो कि सेवनटीन फिफ्टी सेवन यानी कि सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध हुआ था, बैटल ऑफ प्लासी सत्रह सौ सत्तावन में। अगला क्वेश्चन है, चौल इमारत इस नगर की प्रमुख विशेषता है। तो चौल इमारत जो है ये बंबई की प्रमुख विशेषता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, छोटे अस्थायी बाजार को कहते थे, तो क्या कहते थे? तो गंज कहते थे छोटी अस्थायी बाजारों के, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम को क्या कहा जाता है? तो उन्नीस सौ उन्नीस के जो अधिनियम उसको कहा जाता है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार एक्ट, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार एक्ट कहा जाता है। सवर्णीय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ, यानी कि सवर्णीय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो उन्नीस सौ तीस में शुरू हुआ था सवर्णीय अवज्ञा आंदोलन। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, जिसी की जिसके की निंदा करते हुए रविन्द्रनाथ टैगोर ने, जो कि बंगाल का रहने वाले थे, उन्होंने रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी सर की उपाधि वापस कर दी थी। याद रखिएगा, जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को। अगला क्वेश्चन है, इंडियन नेशनल आर्मी का गठन किसने किया था? तो इंडियन नेशनल आर्मी का जो गठन है वो किया था सुभाष चंद्र बोस ने। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किसका प्रकाशन अब्दुल कलाम आजाद ने किया था? तो अब्दुल कलाम आजाद ने अली हिलाल का प्रकाशन किया था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा, दिल्ली चलो का भी नारा, जय हिंद का भी नारा किसने दिया था? तो सुभाष चंद्र बोस ने ही दिया था। अगला क्वेश्चन है हमारा कि मोहनदास करमचंद को महात्मा किसने बनाया था? गांधी जी को जो महात्मा बनाया था वो किसने बनाया था? तो मोहनदास करमचंद को जो गांधी जी हैं उनको महात्मा बनाया था दक्षिण अफ्रीका के लोगों ने। ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि दूसरा गोलमेज सम्मेलन लंदन में कब आयोजित हुआ था? दूसरा गोलमेज सम्मेलन जो है वो लंदन में आयोजित हुआ था उन्नीस सौ ईस्वी में, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो साइमन कमीशन जो था वो भारत में आया था 1928 में, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। 1928 में साइमन कमीशन भारत में आया था। महात्मा गांधी दक्षिण भारत से वापस कब लौटे थे? तो आप लोग को इसका आंसर पता ही होगा कि 1915 में महात्मा गांधी जो थे वह दक्षिण भारत से वापस लौटे थे। अब दक्षिण भारत से जो 1915 में गांधी जी लौट गए थे, उसके बाद 1917 में चंपारण में गांधी जी किसके अनुरोध करने पर गए थे? तो राजकुमार शुक्ल के अनुरोध करने पर 1917 में गांधी जी जो थे बिहार के चंपारण में गए थे। अगला क्वेश्चन है, कौन सा आंदोलन डांडी से प्रारंभ हुआ था? यानी कि कौन सा आंदोलन डांडी से ही शुरू हुआ था? चार आंदोलन का नाम दिया हुआ, इसमें से आपको बताना है। तो सवर्णीय अवज्ञा आंदोलन जो था वो डांडी से ही शुरू हुआ था। अगला क्वेश्चन है, हिंदू महासभा की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो हिंदू महासभा की जो स्थापना है वो 1915 में हुई थी। अगला क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुस्लिम लीग ने अपनी पाकिस्तान निर्माण संबंधी मांग का प्रस्ताव जिस वर्ष सर्वप्रथम किया था वो कौन सा वर्ष था? वो कौन सा वर्ष था जिस वर्ष की मुस्लिम लीग ने अपनी पाकिस्तान निर्माण संबंधी मांग को प्रस्ताव जो था उसको पेश किया था? किस वर्ष पेश किया था? तो 1940 में पेश किया था। मुस्लिम लीग ने अपनी पाकिस्तान निर्माण निर्माण संबंधी मांग को प्रस्ताव को पेश किया था 1940 में। सुभाष चंद्र बोस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने थे? तो उन्नीस सौ अड़तीस और उन्नीस सौ उनचालीस दोनों ईस्वी में सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने रहे थे। और एक और क्वेश्चन आप लोग याद रखिएगा कि उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में सुभाष चंद्र बोस जो थे वो क्या किए थे? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से अपना इस्तीफा दे दिए थे और खुद स्थापना किए थे, स्टेब्लिश किए थे फॉरवर्ड ब्लॉक की। किस चीज़ की स्थापना किए थे? तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किए थे, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किए थे सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में, और उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में अवश्य कांग्रेस से इस्तीफा दे करके, याद रखिएगा इसको। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अधिवेशन की जो अध्यक्षता है वो किया था व्योमेश चंद्र बनर्जी ने। व्योमेश चंद्र बनर्जी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। अगला क्वेश्चन है हमारा कि 15 फरवरी 1942 ईस्वी को सिंगापुर के पतन पर 40,000 भारतीय युद्धबंदियों को लेकर आज़ाद हिंद फौज का गठन किसने किया था? सॉरी, आज़ाद हिंद फौज का गठन भी कर सकते हैं, स्थापना भी कर सकते हैं। तो किसने किया था? तो मोहन सिंह ने किया था। ऑप्शन इसका सी ए हो जाएगा। कई लोग कहेंगे राज बिहारी बोस, तो इसका आंसर राज बिहारी बोस नहीं होगा, इसका आंसर होगा मोहन सिंह ने स्थापना किया था 15 फरवरी 1942 को सिंगापुर के पतन पर 40,000 भारतीय युद्धबंदियों को लेकर आजाद हिंद फौज की स्थापना। समझ गए, इसका राज बिहारी बोस नहीं होगा, मोहन सिंह होगा। ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि सांप्रदायिक समस्या सुलझाने हेतु कौन सा फार्मूला प्रस्तुत किया गया था? तो राजगोपालचारी फार्मूला, राजगोपालचारी फार्मूला को प्रस्तुत किया गया था सांप्रदायिक समस्या को सुलझाने हेतु। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निर्माण में कितना समय लगा था? तो भारतीय संविधान को बनने में 2 वर्ष 11 महीना और 18 दिन का समय लगा था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई थी अठारह सौ पचासी ईस्वी में और इसकी पहली महिला अध्यक्ष जो थी वो थी एनी बेसेंट। अगला क्वेश्चन है हमारा कि स्वतंत्रता प्राप्ति से पूर्व भारत का अंतिम चुनाव कब हुआ था? तो 1944 में हुआ था, दिसंबर जनवरी 1944 में। ऑप्शन नंबर इसका अच्छा भारत नहीं इसका 1945 होगा, सॉरी उसका 44 नहीं 45 में हुआ था, दिसंबर जनवरी 1945 में। स्वतंत्रता प्राप्ति से पूर्व यानी कि स्वतंत्रता मिलने से पहले, स्वतंत्रता तो मिला उन्नीस सौ सैंतालीस में, लेकिन स्वतंत्रता मिलने से पहले जो भारत का जो अंतिम चुनाव हुआ था वो दिसंबर जनवरी 1945 में हुआ था। अगला क्वेश्चन है हमारा कि संविधान सभा के संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा के संचालन समिति के जो अध्यक्ष थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में स्वराज विधेयक किसके निर्देशन में तैयार किया गया था? किसके निर्देशन में तैयार किया गया था अठारह सौ पचासी ईस्वी में स्वराज विधेयक किसके निर्देशन में तैयार किया गया था? तो बाल गंगाधर तिलक के निर्देशन में तैयार किया गया था अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में स्वराज विधेयक को। अगला क्वेश्चन है भारतीय संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन के अंतर्गत किस वर्ष हुआ था? तो ये हुआ था 1946 में। भारतीय संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन के अंतर्गत 1946 में हुआ था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसी के साथ ये वीडियो पे कंप्लीट करते हैं। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। और पीडीएफ के बारे में ऑलरेडी आप लोग को बता ही दिए तो कैसे लेना, और पीडीएफ में बता ही दिए कि सब कुछ आप लोग को मिलेगा, ऑब्जेक्टिव मिलेगा, सब्जेक्टिव मिलेगा, पांचों सब्जेक्ट का मिलेगा। और इस पीडीएफ को आप लोग अगर पढ़ लेते हैं तो आपके बोर्ड एग्जाम में जो नाइन्टी नाइन परसेंट क्वेश्चन आएंगे वो इसी पीडीएफ से रहेंगे। बस आपको पीडीएफ ऐसा नहीं है कि लेना है और आप लोगों को क्वेश्चन सभी आ जाएंगे, ले करके आप लोग पढ़िएगा तो आपके बोर्ड एग्जाम में बहुत ही अच्छे मार्क्स आएंगे, जितना कि आप लोग सोचे भी नहीं होंगे। क्योंकि इस पीडीएफ में जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी क्वेश्चन को ऐड किए, कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं है कि जो छूट गया हुआ, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को इसमें ऐड कर दिए पीडीएफ में। तो आप लोग इस पीडीएफ को जरूर से जरूर ले लीजिएगा। और पीडीएफ का प्राइस सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये। इस नंबर पर आप लोग इस पच्चीस रुपये को भेज करके seven nine zero three eight two zero eight nine one इस नंबर पर आप लोग भेज करके फोनपे, गूगल पे, पेटीएम किसी भी चीज़ से भेज करके आप लोग अपना पीडीएफ ले सकते हैं। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ।